हेलो फ्रेंड्स, halla bol family में आपका स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं maggi नूडल्स विथ paneer. और paneer का स्वाद जब maggi में आए तो वाकई बहुत टेस्टी लगता है। तो इसके लिए हमने ले लिए हैं देखिए गाजर, प्याज, टमाटर और लहसुन। और ये तीन नूडल्स बनाने वाले हैं हम लोग। तो ये पहले सब्जी को हम बारीक काट लेंगे और इसमें हम कुछ और सब्जियां भी अपनी पसंद से ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए कढ़ाई में कर लिया है सरसों का तेल गरम, डाल दिया है जीरा और ऊपर से हमने डाल दी है बारीक कटा हुआ लहसुन और उसके बाद इसमें ऐड किया है कटा हुआ प्याज। और जब प्याज भुन जाए, ब्राउन हो जाए तो हमने ऐड कर दिया है टमाटर। उसके बाद नमक, हल्दी और मिर्च को स्वाद के अनुसार ऐड करके हमें इसे अच्छे से पका देना है। और अब जल्दी से छोटे छोटे टुकड़े कर लेते हैं paneer के। और इधर मसाला पक चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी और पानी के बाद हम इसमें डाल देंगे maggi मसाला। और maggi मसाले के हम इसमें तीन पाउच ऐड कर सकते हैं। और जब ये तैयार होना है तो हम इसमें ऐड करना है गाजर और जो भी सब्जियां हम इसमें काट कर डालना चाहते हैं। सभी सब्जियों के पक जाने के बाद हमने ऐड कर दिया है paneer. और paneer जब अच्छे से हो जाए तो हमने ऐड कर दी है maggi। और maggi तो झटपट तैयार हो ही जाती है। तो maggi डालने के बाद टू मिनट नूडल्स तैयार हैं विथ paneer.